अज़ीज़ तलबा, हम Language Development में ऑफ द चाइल्ड वाले कोर्स में Components of Language को वन बाय वन स्टडी कर रहे हैं। इस वक्त हम फिफ्थ कंपोनेंट ऑफ लैंग्वेज के बारे में बात करूंगा मैं, सिंटैक्स। सिंटैक्स क्या है? Syntax is related to the structure of sentences. ये सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर के बारे में बात करता है। It determines which words to go where. हमें ये बताता है वर्ड्स की सही प्लेसमेंट के बारे में। हम देखें, जब भी कोई सेंटेंस बनता है तो वो इंग्लिश में अगर हम देखें, इंग्लिश लैंग्वेज में, तो वो सबसे पहले आ, हम उसको जो इस तरतीब से जोड़ेंगे कि उसमें जो सबसे पहले प्रोनाउन, फिर वर्ब और आखिर में नाउन। ठीक है। तो लेट्स से अगर मैं मिसाल दूं कि जो हमें ये फ़र्ज़ करें कि I play cricket daily, I play cricket, ठीक है। तो आई क्या है? प्रोनाउन है, और प्ले वर्ब हो गया और क्रिकेट नाउन हो गया। ठीक है। जो डेली क्या है, ये ये एडजेक्टिव की उसको मतलब स्ट्रॉन्ग कर रही है अब मेरी उसके जो एटीट्यूड है हमारा, और उसमें तो कहने का मकसद ये है कि अगर हम क्रिकेट आई प्ले अगर इस तरह तरतीब बदलेंगे तो ये फ़िक्रा जो है नहीं बनेगा, इसका वो मफहूम नहीं होगा, यानी गलत हो जाएगा सेंटेंस। तो study of syntax allows us to understand the rules about how language works. ये हमें रूल्स बताती हैं। देखिए, हर लैंग्वेज में सिंटैक्स या सेंटेंसेस की तरतीब डिफरेंट अंदाज से होगी। तो इंग्लिश लैंग्वेज में हम मतलब ये है कि इस तरह जो उसका सही तरतीब उसकी मतलब हमें हमने बतानी है उसमें। तो सिंटैक्स क्या है? ये सेट ऑफ रूल्स है for constructing full sentences out of words, यानी वर्ड्स की मदद से हमने जो सेंटेंसेस बनाने हैं उनके बारे में हमें बताती है, और जो फ्रेजेस हैं। और मैंने आपको बताया कि हर लैंग्वेज के जो ग्रामर के या सिंटेक सिंटैक्स के रूल्स हैं वो डिफरेंट है। ठीक है। और इंग्लिश लैंग्वेज में the smallest form of sentence is noun and a verb phrase. ठीक है। अब फ़र्ज़ करें हम कहते हैं गो, तो ये एक ऑर्डर है गो। इस एक वर्ड से भी आपको एक मीनिंग मिल जाएगा। ठीक है। इसी तरह एडजेक्टिव्स एंड एडवर्ब्स जो हैं वो can add to sentences the provide further. वो मीनिंग जो मीनिंग्स में है सेंटेंसेस में उनको क्या करते हैं, उनको स्ट्रॉन्ग करते हैं। ठीक है।
उनमें ऐड करते हैं, ठीक है। सो जो सिंटैक्स है, it is believed that there are certain rules that apply to all language. मैंने अभी बताया आपको कि डिफरेंट लैंग्वेजेस के डिफरेंट रूल्स होंगे, डिफरेंट सिंटैक्स होंगे, लेकिन इंग्लिश या उर्दू में वो तरतीब हमारी इंग्लिश से उर्दू में डिफरेंट होगी, उर्दू में इंग्लिश से डिफरेंट होगी। तो words order matters in a language. मैंने आपको बताया कि वर्ड ऑर्डर जो है इसका की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। अब द फ़र्ज़ करें ये जैसे मैंने पहले भी एक सेंटेंस की मिसाल दी, तो सेंटेंस इंग्लिश में Ahmad ate the apple, Ahmad ate the apple. अब अहमद क्या है? प्रोनाउन है। एट क्या है? वर्ब पास्ट टेंस है ये, और द आर्टिकल है और एप्पल नाउन है, ठीक है। अगर हम इसको इस तरह करेंगे the apple ate the Ahmad, तो अब इससे क्या है, मफहूम बदल गया, फिर सेंटेंस गलत हो गया, इसका कोई मीनिंग नहीं बनेगा, ठीक है। तो एग्जैक्ट वर्ड्स को सही तरतीब के साथ सही ग्रामर के उसूलों के मुताबिक जोड़ने का जो प्रोसेस है या बनाने का जो प्रोसेस है वो सिंटैक्स कहलाता है। अब आपके सामने एक मैं मिसाल दे रहा हूँ, the cat sat on the mat, the cat sat on the mat. अब देखिए दा क्या है, वो आर्टिकल है। ऊपर आप देखिए नाउन फ्रेज है ये, और कैट नाउन है इसलिए इसको नाउन फ्रेज कहा गया, ठीक है। और उसके बाद सैट है, ये वर्ब है, तो यहाँ ये क्या है, वर्ब के लिहाज से ये फिक्रा यानी वर्ब फ्रेज है, द कैट सैट, और ऑन क्या है, प्रपोजिशन है, तो ये प्रपोजिशनल फ्रेज। और फिर उसके बाद क्या आगे देखें ऑन द मैट, ये फिर आर्टिकल है, तो नाउन फ्रेज, और देन मैट ये नाउन है। तो मसला ये है कि ये इनको जो अगर हम इनकी तरतीब बदल देंगे तो ये सिंटैक्स को आउट कर लेगा, यानी ये उसकी ग्रामर के उसूलों के मुताबिक नहीं रहेगा, लिहाजा इसका फ़िक्रे का मफहूम भी वो नहीं रहेगा। तो बहुत ज़रूरी है, सिंटैक्स हमें ये बताती है कि प्रॉपर ऑर्डर ऑफ वर्ड्स कैसे होगा। मैंने आपको एक और एग्जांपल दी है, ये पूरा सेंटेंस है, टॉम पुश्ड द कार, ठीक है। अब इस सेंटेंस में आप वर्ड्स की जो ऑर्डर है उसमें आप देखें टॉम का क्या है, नाउन है, टॉम क्या है, नाउन है, तो ये नाउन फ्रेज है। फिर pushed, Tom pushed the car, अब पुश्ड क्या है, ये सेकंड फॉर्म है पुश की, तो वर्ब फ्रेज हो गया। और फिर द, ये डिटर्मिनर है, नाउन फ्रेज, और फिर कार, कार फिर नाउन अगेन। तो पूरा सेंटेंस ये तरतीब के साथ बना, वो क्या है, टॉम पुश्ड द कार। और अगर हम इसको इस तरह बदले the car pushed the Tom, तो ये बिल्कुल सेंटेंस गलत हो जाएगा और इसका वो मीनिंग नहीं रहेंगे। लिहाजा हमें सिंटैक्स ये बताती है ग्रामर के कौन से उसूल है, जो वर्ड सेंटेंस के अंदर वर्ड की जो सही तरतीब है वो क्या है।